आज के लंच में मैंने बनाया है बिना प्याज के बहुत ही आसान और झटपट से बनने वाला sarso ka saag और इसके साथ मैंने बनाई है ये फूली फूली makke ki roti। तो मैं आज आपसे शेयर करूँगी कैसे मैं घर में बहुत ही आसान तरीके से makke ki roti बनाती हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिए हैं सरसों के पत्ते। तो यहाँ मैंने फ्रेश सरसों के पत्ते लिए हैं 250 ग्राम। तो ये जो स्टेम होती है सरसों की, इसको हमें रिमूव नहीं करना है। जो भी न्यूट्रिएंट्स और पोषक तत्व होते हैं या जो भी फ्लेवर्स आते हैं सरसों के साग में, वो इसी स्टेम की वजह से होते हैं। तो बस हमें जड़ को रिमूव करना है। इन स्टेम्स को हम अच्छे से देख लेंगे कि इसमें कोई कीड़े ना हो और इसे हम एक प्लेट में सेपरेट आउट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ मैंने लिए हैं देसी पालक के पत्ते 150 ग्राम। तो हमेशा हम देसी पालक का ही यूज़ करते हैं क्योंकि उसमें जो होते हैं वो फ्लेवर्स बहुत ही अच्छे आते हैं। तो इसको भी मैंने एक प्लेट में सेपरेट आउट कर लिया है। आजकल विंटर का सीज़न है और हरी सब्जियों की तो भरमार आई हुई है और हर हफ्ते मेरे घर में एक बार sarso ka saag ज़रूर बनता है। अब इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा प्रेशर कुकर। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी पालक के पत्ते और इसके बाद जो सरसों के पत्ते थे उसको हम हाथ से तोड़कर इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये बहुत ही ईजी तरीका होता है sarso ka saag बनाने का। जो ट्रेडिशनल मेथड है वो काफ़ी ज़्यादा लेंदी होता है। उसमें हम सरसों के साग को पीसते नहीं हैं, बल्कि उसे कढ़ाई में रख के इसे हमें एक से दो घंटे तक घोटना होता है चला चला के, तो वो काफ़ी ज़्यादा लेंदी प्रोसेस है। मगर जो टेस्ट आएगा वो दोनों का एक समान आएगा। तो आप देखिएगा रेसिपी किस तरह से मैं बना रही हूँ। इसमें मैंने ऐड किया है आधा ग्लास पानी। प्रेशर कुकर को हम बंद कर देंगे और पहले हमें इसे हाई फ्लेम पे एक सीटी आने तक पकाना है। उसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हमें लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट तक के लिए पकाना है। इसके बाद मैंने फ्रिज से निकाला है बथुए के पत्ते। इनको मैंने ब्लांच करके पहले से ही रख लिया था। तो यहाँ मैं यूज़ करूँगी 150 ग्राम बथुए के पत्ते। तो ये रहेगा रेशियो। इसके बाद चलिए हम चॉपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो इंच अदरक का टुकड़े को बारीक काट लिया है। तीन से चार मैंने लिए है हरी मिर्च, इनको भी हम बारीक चॉप कर लेंगे। और दस से बारह मैंने ली है लहसुन की कलियाँ, इनको भी हम चॉप कर लेते हैं। जो सरसों के साग का फ्लेवर होता है वो इन्हीं सब चीज़ों से आता है। मैं यहाँ प्याज या टमाटर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ और यकीन मानिए जो sarso ka saag है वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए बारह मिनट हो चुके हैं, हम प्रेशर कुकर को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए sarso ka saag जो है, पत्ते जो हैं वो अच्छे से पक चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। इन्हें हम ठंडा हो जाने देंगे। यहाँ देखिए मैंने बथुए के पत्ते को पहले से ही ब्लांच और हल्का सा सौटे करके रखा था, तो ये हम लेंगे डेढ़ सौ ग्राम।
उसके बाद जब तक ये पत्ते ठंडे हो रहे हैं, यहाँ हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है दो कप मक्के का आटा और एक कप गेहूँ का आटा। तो ये रेशियो रहता है मेरी makke ki roti का। बहुत लोग सिर्फ मक्के का आटा यूज़ करते हैं, मैं दोनों को यूज़ करती हूँ। गेहूँ का आटा यूज़ करने से क्या होता है, ग्लूटेन डेवलप होता है और इससे रोटी जो है वो फूली फूली और आसान तरीके से बन जाती है। यहाँ मैंने यूज़ किया है लगभग डेढ़ से दो ग्लास पानी। तो हमें खौलता गर्म पानी लेना है, जो बॉइलिंग वाटर होता है, उससे ही हमें इस आटे को सानना है। तो पहले एक स्पून की हेल्प से हम सानेंगे, उसके बाद हम हाथ का यूज़ करेंगे। तो ये देखिए आटा जो है वो लग चुका है। बस हम इसे तीन से चार मिनट तक के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। यहाँ एक मिक्सर ग्राइंडर में मैंने ऐड किया है जो हमने पत्तों को बॉईल किया था, इसको हम ऐड कर देंगे और बथुए के पत्ते को ऐड कर देंगे। तो इसका रेशियो रहा 250 ग्राम सरसों के पत्ते, 150 ग्राम पालक के और 150 ग्राम बथुए के। तो इस तरह से मैं रेशियो को यू, इसमें यूज़ करती हूँ। तो चलिए हम इसको पीस लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसका एक फाइन पेस्ट बनाना है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है, इसे हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। एक बड़ी कढ़ाई में मैंने ऐड किया है दो बड़े चम्मच देसी घी। sarso ka saag को बनाते समय हमेशा देसी घी का यूज़ करें, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड करी है दो चुटकी हींग और जो हमने चॉप करे थे गार्लिक, उसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। इसे हमें लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक के लिए सौटे करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं चॉप किए हुए जिंजर और जो गार्लिक थे और जो चिलीज थी, इन तीनों को हम इसमें अच्छे से ऐड कर देंगे। दो से तीन मिनट तक के लिए लो फ्लेम पे इसे पकने देना है। बस हमें देखना है कि गार्लिक का जो कलर है वो बिल्कुल भी चेंज ना हो। इसके बाद हम इस जो प्यूरी है हम इसको इसमें डाल देते हैं, चला देते हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें ऐड करेंगे नमक, इसे हम फिर से चला देते हैं और इसे हमें लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक के लिए पकने के लिए छोड़ देना है और हर तीन से चार मिनट तक के लिए हमें इसे चलाते रहना है। अब एक दूसरे बर्तन में मैंने यहाँ लिया है दो टीस्पून मक्के का आटा। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। जब sarso ka saag जो है वो पंद्रह मिनट तक के लिए पक जाता है, उसके बाद हम इस मिक्सचर को इसमें डालते हैं। ऐसा हम क्यों करते हैं? इससे सरसों के साग की कंसिस्टेंसी मेंटेन होती है और टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा आता है। आप कभी-कभी देखते हैं कि सरसों के साग ने पानी अलग छोड़ दिया है, तो जब आप मक्के का आटा इसमें ऐड कर देंगे तो उसकी कंसिस्टेंसी जो है वो अच्छी आएगी। हल्का सा ये गाढ़ा हो जाता है और टेक्सचर भी अच्छा आता है। इसे हम मिला देते हैं और फिर से हम इसे लो फ्लेम पे के लिए पाँच मिनट तक के लिए पकने देते हैं। तो देखते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए sarso ka saag जो है वो लगभग लगभग बनके तैयार हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं।
तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ इसका कलर कितना अच्छा आया है। और ये देखिए, ये गाढ़ा भी हो चुका है, इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और क्रीमी है क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में देसी घी पड़ा है। तो चलिए मैं अब यहाँ बना लेती हूँ makke ki roti। तो मैंने यहाँ लिया एक छोटी सी लोई, इसमें मैंने डस्ट किया है थोड़ा सा गेहूं का आटा और इसे हमें हल्के हाथों से ही बेलना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाते हुए हमें इसे नहीं बेलना है। तो ये देखिए रोटी बनके तैयार है। गैस को हम हाई फ्लेम पे कर देते हैं और इसे हम एक तवे पे डाल देते हैं। जब ये एक साइड से पक जाएगी तो हम इसे पलट देंगे और इसे हम दूसरी साइड से कपड़े की हेल्प से दबाते हुए इसे हम पकाएंगे। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये रोटी जो है वो अपने आप से फूल जाएगी। जब भी मैं makke ki roti बनाती हूँ तो इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा ज़रूर ऐड करती हूँ। गेहूं के आटे की वजह से इसमें ग्लूटेन डेवलप होता है और makke ki roti बहुत ही आसान हो जाता है बनाना। और जब भी आप मक्के का आटा साने तो हमेशा इसमें खौलता गर्म पानी का ही यूज़ करें इसको सानने के लिए, और थोड़ी देर इसे तीन से चार मिनट तक के लिए रख दें। इससे आपकी रोटी जो है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए रोटी को हम थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेते हैं। तो ये देखिए क्रिस्पी फूली फूली makke ki roti बनके तैयार है। बस इस गरम रोटी में हम अप्लाई करेंगे बटर या देसी घी, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उसको इसमें ऐड करें। तो ये देखिए रोटी कितनी अच्छी बनके तैयार हुई है। इसी तरह हम बाकी makke ki roti भी बना लेते हैं। तो ये तो मेरी दूसरी रोटी भी यहाँ देखिए अच्छे से फूल चुकी है। तो इसको मैं गैस से ह-, हटा देती हूँ और इसे बस हम दस से बीस सेकंड तक के लिए इसको थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेते हैं। तो makke ki roti जो होती है वो हल्की सी क्रिस्पी ही अच्छी लगती है। तो चलिए अब प्लेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक कटोरी में मैंने डाला है गर्मा गर्म sarso ka saag। ये देखिए सरसों के साग का टेक्सचर कितना अच्छा आया है और ये फ्लेवर्स में भी बहुत ही अच्छा बना है। इसके साथ मैंने यहाँ रखी है makke ki roti। इसमें हम अप्लाई करेंगे देसी घी। जब भी sarso ka saag और makke ki roti की बात होती है तो देसी घी और वाइट बटर की क्वांटिटी हम बहुत ही ज़्यादा इसमें यूज़ करते हैं, तभी जो है इसका फ्लेवर आता है और मज़ा आता है खाने में। इसके साथ मैंने सर्व करी है थोड़ी सी आंवले और धनिया की चटनी। हाँ, दोनों का कलर लगभग एक ही है, बट वो आंवले और धनिया की चटनी ही है। तो मेरी लंच की प्लेट जो है वो बन के तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है sarso ka saag और makke ki roti। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।